हरिवंश राय बच्चन मधुशाला मैं उन्होंने खुद की परवरिश के बारे में लिखा था मैं कायस्त कुलोद भव मेरे पुर्खुने इतना डाला मेरे तन के लहू में है 75 प्रतिशत हाला पुष्टैनी अधिकार मुझे है मधिराले के आंगन पर मेरे दादों पर दादों के हाथ बिकी थी मधुशाला दरसल अपनी कविताओं और लेखनी से वो कम समय में ही दुनिया भर में जाना पहचाना नाम बन गई इलहबाद में रहते हुए उनकी लेखनी में मानविय सम्वेदनाई झलकने लगी थी आदी से ज़्यादा जिन्दगी की राए के मकान में गुजारने वाले हरीवश राए बच्चन लोगों की तकलीफ को शब्दों में उतारते थे 1929 में इलहबाद युनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन के बाद में में अडमिशन दिया लेकिन 1937 के असायोग अंदोलन के चलते पढ़ाई बीच में छोड़ दी हलांकि 1938 में एमे करने के बाद केम्बरिज चले गए बियम में पढ़ाई के दौरान ही उनकी शादी श्यामा से हो गई थी लेकिन दोनों का साथ कुछ वक्त के लिए ही रहा श्यामा की मौत के बाद वो दुखी रहने लगी जब श्यामा की तवियत खराब थी तो एक कविता लिखी थी रात आधी खीच कर मेरी हतेली एक उंगली से लिखा था प्यार तुमने इस कविता ने हरिवन श्राइब बच्चन को काफी शोहरत दिलाई मधुशाला भी उनकी लोग प्रियता बढ़ाने में पीछे नहीं हटी 24 जन्वरी 1942 में हरिवन श्राइब बच्चन ने तेजी बच्चन से दूसरी शादी की 1941 से 1952 तक इलहबाद उनिवर्स्टी में अंग्रेजी के प्रवक्ता के साथ औल इंडिया रेडियो से भी जुड़े रहे उन्होंने भारत सरकार के विदेश मंत्राले में हिंदी वी श्राइब बच्चन की हिंदी पर गजब पकर थी कहा जाता है कि श्यामा की मौत और तेजी से शादी को उन्होंने हमेशा कविता में जगा दी तभी तो उन्होंने लिखा था कि बीता अवसर क्या आएगा मन जीवन भर पच्चता आएगा मरना तो होगा ही मुझको, जब मरना था तब मरना सका, मैं जीवन में कुछ ना कर सका उनकी आत्म कथा क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड का निर्मान फिर बसेरे से दूर और दश द्वार से सोपान तक उनकी शानदार लेखनी है हरिवंश राय बच्चन को सबसे बड़ी प्रसिधी 1935 में मिली जब उनकी कविता मधुशाला छपी 1966 में वो राजे सभा के सदस्य रहे, 1968 में साहित अकादमी अवार्ड तो 1976 में पदमा भूशन से नवाजा गया अठारा जन्वरी 2003 में मुंबई में हरिवंश राय बच्चन ने आखरी सांस ली, उनके पुत्रमिता बच्चन बॉलिवुड के महनायक ही अपने निधन से पहले तक हरिवंश राय बच्चन ने कविताओं के माध्यम से युवाओं को संदेश दिया तो प्रेम की कविता की नई पधती विक्सित की कहा जाता है खुद महत्मा गान्धी ने उनसे पूछा था कि वो मधुशाला के जर्ये लोगों को शरावी बनाने पर क्यूं तो ले है जब महत्मा गान्धी ने मधुशाला पढ़ी तो उनका डर खत्म हो गया हताश युवाओं को संदेश देने के लिए हरिवन शराय बच्चन ने एक कविता में लिखा था जीवन में एक सितारा था माना वो बहद प्यारा था वो डूब गया तो डूब गया अंबर के आनन को देखो कितने इसके तारे तूटे कितने इसके प्यारे छूटे जो छूट गए फिर कहां मिले पर बोलो तूटे तारों पर कब अंबर शोक मनाता है जो बीत गई सो बीत गई मधुबाला मधुकलश और मधुशाला के जरिये हरिवश्राय बच्चन ने समाज में एक नई चेतना फैलाई थी मधुशाला में समाज को गहरा संदेश दिया गया था मधुशाला की कुछ पंग्तिया है मुसल्मान औव हिंदू है दो एक मगर उनका प्याला एक मगर उनका मदिरा ले एक मगर उनकी हाला दोनों रहते एक ना जब तक मंदर मस्जद में जाते बैर बढ़ाते मंदर मस्जद मेल कराती मधुशाला दरसल मधुशाला के जरिये हरिवन शराय बच्चन ने समाजिक एकता का संदेश दिया बॉलिवुड के कई गाने भी उन्होंने लिखे हिंदी कविता के इतिहास में हरिवन शराय बच्चन के एटिटूड और फिलोस्पी का हर कोई कायल है कविता के जरिये उन्होंने समवेदनाओं के साथ ही जिन्दगी की सच्चाई से दुनिया को रूबरू कराया इस पार उस पार कविता में जिन्दगी की हकीकत का जिकर करते हुए उन्होंने लिखा था मैं आज चला तुम आओगी कल पर सो सबसंगी साथी दुनिया रोती धोती रहती जिसको जाना है जाता है मेरा तो होता मन डगमग डगमग तटपर ही के हलकोरों से जब मैं एका की पहुँचूँगा मजधार न जाने क्या होगा इस पार प्रिये मधू है तुम हो उस पार न जाने क्या होगा